वाहे गुर्जी का काल साव वाहे गुर्जी की प्रतिल में तोड़ी होस्ट नियुकोर्त में सब्सक्राइब कर दियां प्रोग्राम सचो साच रुजाना नी तरह तो डेटे साधी हार्मन प्यारे डव्टर अमर जी सिंगी मेरना बैठे हो यह ने आउनना मिलकी प्रोग्रम शुरू कर दियां जी डाउट सब आज आट मैई दो हुजार चोदा पच्ची विसाख नानक शाही समत पांसो शारीदा दिन है इस तो पहला कि मैं अपने दर्शकावल हुआ या इमेल से मैसेजिन पढ़ा तुसी सारे दर्शकाना कोई आजदा एम विशास सांजा करना चांदे हो देखो जमें आसी एक नवा फीचर एड कीता है कि जड़े कोई वी करंट टॉपिक ने जड़े साड़े लई दिल्चस्पीदा कारण ने जहां पारत साउथ इस्या दिस्तितिन आरजना दा सबंद है उनानु असी इस सेग्मेट दे विच शामल कर दे हैं जमें पिछ्छे असी न्यू यॉर्क टाइम्स दे स्टोरी शामल कीती सी जड़ी काफी पॉपॉलर भी हुई इंटरनेट दे होते हैं जी जी अज साड़े वीर सुरंदर सिंग वर्जिनिया चने उनाने सानु एल जजीरा जड़ा के बड़ा पाउरफुल है इस विड़े सी एनन तो भी ज् कि जड़ उननी सो बानवे दे विच छे दिसंबर मू बाबरी मसीद टाई गई इसी ते एक पैनल डिसकेशन ही थे थे थर्ड वर्ल ब्राड कास्टिंग टीवी चैनल हुंदा इसी जी उननाने एक पैनल डिसकेशन रखी और मैनू भी सद्दे है चार पंज होर पैनल दे व बिच शामल सी और वो बड़ी लाइवली डिसकेशन सी तो मैं जो दो वे इस धारतवर्द राजनों देख दे है इनने बड़ी प्राग्रेस कीती है हिंदू अख़वार दा एडिटर बढ़ना कोई सौकी गाल नहीं है तो होन अख़वार इनने चाड़ दती है तो ए सेंट इंटर फॉर पब्लिक अफियर्स और क्रिटिकल थियूरी न्यू डेली तिंक टैंक है उदा सीनियर फैलो है जो अलजजीरा ने ये आर्टिकल छापिया है और इदा हेडलाइन ये है इफ इंडियाज निरंदर मोदी विंस जी उन गालत ही कर दे है अपने सिक नुकताने ग पावद करेगा ये जड़ा आरेसेस ता हिंदू फंडामेंटलिजम है तो ये दिल्चस पार्टिकल है ये जिए क्योंकि यसी टाइम रिस्टें काई वरी नहीं रख दे क्योंकि आर्टिकल लंबे हुं देने ये नहीं मैं थोड़ा एडिट विच्छों करांगा जड़ा मै इस ती बिगनिंग जड़ा है अलजजीरा आर्टिकल दिये हुं दिये है वट कैन इंडिया एंड़ एंड़ एक्सपेक्टिफ निरंदर मोदी दा सेल्फ स्टाइल हिंदू नेशनिस्ट हू इस फ्रेंट नर रनर इन दा एलेक्शन एंड़ अप विनिंग ए प्लूरालिट सिट्स वें रिजल्ट साइड देकलेर न के ये मे शड़ानु जड़ा देकलेर हुं देने पार्ति पार्लिमेंट चोना दे पारत नू दे संसार नू की वापरेगा ज़न दुनिया की हूएगा ज़े हिंदू राश्ट्रवादी नरंदर मोदी जड़ है ओ ज्यादा सीटन चिंशनल आंसर जिस देपेंड लेस बैंट राद वक्टरी जाने रवायथी जवाब हुएगा कि ये बन्दे तरी टेपेंड करेगा ये तरी जा एंनों किस लेवल दी काम्याभी मिल दी है जा किनियाक सीटा मिल दियाने हुण इन्हें अलग अलग सिनेरियो जबते ने भी की हुए गए if he is forced to farm a government with allies the argument goes Modi would not have the freedom to pursue a hindutwa agenda कि जे उन्हों बहुत ज्यादा सीटा नहीं मिल दियान ते जिननलार मिलकियो सरकार बनाएगा उदेच उन्हों उन्ही अजादी नहीं हुएगी कि उखुल के hindutwa agenda नूं implement करे hence there would be no reason to worry इसरही फिकर करंदी लोड नहीं and even if he were to have a majority of his own जे उदी अपनी majority बनवी जाए some institutions assert especially the supreme court the election commission the controller and auditor general CAG and the media would keep him on the straight and narrow path के जे बनवी जाए the majority ता फिर जड़िया संस्थावाने जड़िया उन्हाने ना लई है supreme court, election commission controller and auditor general जन्हों CAG केंदे ने उन्हों सिदे रस्ते ते रखनी है in my view the argument that Modi would be constrained by his allies is deeply flawed के ए जड़ा दलील है के Modi न्हों दूसरीया पार्टीया क्योंके NDA सरकार चुना दी दूजिया भी ओनू रोक सकड़िया उन्हें क्या यह बिलकुल गलत दलील है and while India's institutions have shown a capacity for independence there are also reasons to worry उन्होंने क्या भी supreme court, election commission CAG दूजिया ने पावें अपनी अजादी दखाई है पर उत्ते भी फिकर्दा कारणे while there is little doubt that his BJP will emerge as the single largest party in the लोकसबर, the lower house of parliament there are three scenarios which need to be considered कि इदे जज कोई शाकर नहीं है BJP एक वड़ी party दे तो और तो अबरेगी पर तेन दृश हो सकते ने पार्लिमेंट ते चोना तो बादे बड़ा दिल्चस्प है in scenario one पहला दृश की है the BJP wins about 170 to 180 seats and will need the support of not just its allies in the National Democratic Alliance but also a major new partners in order to reach the halfway mark of 272 in a 543 seat house including ममताब अनर्जी स्टेनमोल कॉंग्रिस उन कुल बहत्त जड़ी हैं सीटा ने पार्लिमेंट दी हैं 500 तर्तारी ने सरकार बना लगी 272 चाही दी है और पहले scenario चे कान दे है के BJP ने 170 सीटा मिल दी हैं सो उदे लगी इवन उदियां जनियां सहयोगी पार्टियां ने उन्हें नार्वी मिजॉर्टी नहीं बन दी ते हो ममताब अनर्जी तक भी पहुंच करन गे Of all potential lies she's also the only one likely to insist the BJP nominate someone other than Modi as Prime Minister a condition the party will not accept जे ममताब अनर्जी तक पहुंच हुंदी आओए कि है कि मोधी नो नहीं बनाना पर दान मंतरी जे ए शर्ट जेड़ी है BJP मननेगी नहीं the BJP will either try and form a government without her and if it cannot it would rather not make a pitch for par कि ओ मोधी तो बिना सरकार नहीं बनानगे ममता तो बिना बनान दी कोशिश करनेगे जे ना होया आते हो सरकार नहीं बनोगे in such a situation therefore a Modi win could not lead to Modi government जे एस scenario बन दा है फिर Modi ते सरकार नहीं बनेगे under scenario two दूसरा दिश की है the BJP wins around 2010 to 2020 seats and will thus be in a position to form the government with its NDA partners and a handful of independents and smaller parts उन्हों दोसो दास्तो दोसो वी सीटा में दियाने उच्छोटियां पार्टियां दे ना हो जाजाएं कोश अजाद MPN उनार मुला के सरकार बना लें दे there will be no need for any potentially mercurial partners like the AI, ADM case but parties like the तलंगाना, राश्टी, समिती and YS or Congress of Jagan Reddy which would probably be heading the government in the new states of तलंगाना and सिमांदरा उन्हें आंदरा नो तोड़के दो सूबे बने एक सिमांदरा एक तलंगाना तो उन्हें कि उन्हा पार्टियां दी मददे नाजरियां कि जतन गीयां मुदी अपनी सरकार बना सक़ए they would also be fairly dependable a license, they need to have the good will of the central government and come with little ideological baggage क्यों उन्हें को बहुता सिदान तक उन्हें दा कोई baggage नहीं है और उन्हें भी सेंटर दे विच हमायदी लोड है एक सिनेरियो बन सक़ए while the government run by the BJP's at Al-Pihari Vajpayee from 1998 to 2004 might have looked and behaved very differently if the party had more seats the degrees of freedom Modi will enjoy as PM under scenarios 2 and 3 will not be at all different scenario 10 मैं विचो पहरा मिस करता है एक तीसरे सिनेरियो चो नहीं किया in scenario 3 the BJP wins upward of 250 to 260 seats and will be free to form the government without being particularly constrained even by its NDA partners not to speak of anybody else तीजाद रेशे है के मुदी BJP नो 250 तो 260 seat नहीं मिल जान दी है और उन्हानों कोई भी लोड नहीं पहन दी जड़ा पहरा में अपड़े है उन्हाने किया कि भी जे ए भी बन जान दा है ते scenario दूसरा ते तीसरा पहले नाड़ो वक्रा नहीं हुएगा the fact is that any government he heads will be very different from the government NDA वाजपाई रेन फर सिक्स कहन दा है भी इना तिन्हा जो कोई scenario बन जाए जे मुदी प्राइम निस्टर हुन दे ते ए वाजपाई दी रीडर्शिप नाड़ो क्योंकि वाजपाई दी भी सरकार बीजेपी दी सरकार से बिलकुल एक डिफरेंट उस ता कम करन दा टंग हुएगा मुदी एंड वाजपाई may be cut from the same ideological पावी कोई विचारता रहे कपड़े चो आये ने बोथ मेन आर प्रोड़क्ट्स अफ हिंदू शावनिस्ट और्गनाइज़ेशन राष्टि स्वम सेवक सेंग दोनों ही हिंदू मूलवादी संस्था आर एसस दे मेंबर है ने बट डिफर इन एट लीस्ट थ्री क्रूशल रस्पेक्ट्स पर तेन मामलें थे विच ओ एक दूज़े तो वक्रे ने एक परग्राफ होना थी परसनेल्टीज उन्हों एनलाइज कर दा है उन्हों मैं एड नहीं कर रहे है हुन मैं कंक्लूजन ते आ रहे हैं जड़े दो दे कंक्लूजन ने कि एक उन्हें हेडिंग देता है वाई टूज़ेंट टू गुजरात रॉइट स्टिल मैटर कि दो हजार दो दे जड़े गुजरात दंगे ने क्यों आजवी है हमने जी है के हिंदुस्तान दी है जड़ी है चौंकी दारी करन वारी है संस्थामा ने जवे सुप्रीम कोर्ट, कैग और दूसरा दा ना किकता है मीडिया जी इफ दा सुप्रीम कोर्ट और कैग वर हाइपर एक्टिव दिफाइड दूरिं मनमौन सिंग्स टैनियर अन इंपर्टिवर्ट रीजन वाज दा स्ट्ट्रल वीक्नेस आफ दा युनाइट प्रोग्रेसिव अलाइस गर्मेंट देट रॉब्ड इट रॉप्रीम कोर्ट जा कैग इसले एक्टिव रही है कि मनमौन सिंग्दी सरकार कमजोर सी आपस दे विचो कोई कोहरेंस नहीं सी इसले यो उनानों मौका मिले है इन फेक्ट इंडिया इंक लास्ट फेट इन दा कॉंग्रिस पार्टी बिकाज दे फेड तो मैनेज और इस इसले है कि जड़ी सेंटर गवर्मेंट है इनानों काबू नहीं कर सकी और एक तो बाद एक जिड़ा कैटगरी है उदे छो डॉमिनेट करते चलेगे जी दा कॉर्पोरेट्स वांट मोदीया इस पी-म हुन असली गाले जो दो आसी कहां दे है के रिलाएंस हम बानी जा सारा कार्पोरेट सेक्टर ने मीडियरा एक चूठी वेव चलाई हुई है हुन क्यों कार्पोरेट सेक्टर दा इंट्रेस्ट क्यों है उ मोदी नू क्यों बरोना चोजेने हुन इदे चे दा बड़ा अच्छा है नेल्सी जे सिधारत दा जे दा कॉर्पोरेट्स वांट मोदीया पी-म ब्कॉस देया फेट in his ability to resolve the kind of damaging institutional contradictions that led to the cancelling of spectrum allocations, a moratorium on mining, the stipulation that scarce resources be auctioned and not simply parceled out and the scrapping of projects on environmental grounds. होन आदी वासी उजड रहे ने जिना स्टेटा चो जिते mining हों दी है उदे ते पाबंदी है भी अगों नहीं हो सकता stipulation that scarce resources be auctioned and not simply parceled out कभी जमें एसी कभी हर जड़ी चीज है वो auction होए ना कि उन्हों किसे पार्सल आउट कीता जाए और environment ground दे उते कुछ प्राजेक्ट सरकार नों रुकने पे क्योंकि environmental lobby जहां ministry वी स्ट्रॉंग सी सुप्रीम कोर्ट आउडर भी सी तो ने क्या जे मुदी आया ते हैं उन्हें कुछ नहीं होन देना कि भी कोई इसलही जड़ा कार्पुरेट सेक्टर है वो उन्हों बैक करते हैं कि वी ओपामे आदी वासी को चलने पे एंवारिमेंट दा बेड़ा गर्क करना पे क्रब पैसे लेके पार्सल आउड करना पे वो सब हो जाएगा वो मुदी कर सकते हैं दा अनप्रेसेडेंटेड वार्निंग इशूड बाई सीनियर बीजेपी डीडर अरुन जेतली टू दा जुडिशरी क्यों देखो भी एक कि में जुडिशरी नूँ और दूसरे नूँ पर वावत करनें अनप्रेसेडेंटेड के इदा कुई पहला रवायत नहीं है कि तुसी जुडिशरी नूँ दो दा जुडिशरी वार्निंग इशूड बाई सीनियर बीजेपी डीडर अरुन जेतली टू दा जुडिशरी वें दा यूपी ए गौर्मेंट सैड इट विट सून नेमे जजज दा स्नूप गेट प्रोग में वेल बी ए हार्बिंजर आफ ता मैनर इन विच ए फ्यूचर मौदी गौर्मेंट विल डील विद दा कोर्स उन सेंटर गौर्मेंट ने एक है सी कि जड़ी मौदी ने उथे एक बीटी गुजरात ते विच जेस दे उते परसनल एसकोटी वांगे जज बठावांगे इन्वेस्टिगेट करने लिए हला इलेक्शन कमिशन ने भी रोख दता है पर उन्हें किया भी जेतली ने वार्निंग जज नो भी नाड़ी दे दती है जड़ी यह गाल दस दी है भी आन बड़े दिना जुड़ी श्रीदा की हाल होए गाई गा जो दा नेम अफ़ जज हुए जड़ी तो लेंड हिमसेल्फ तो दा यूपी ए ही रोट रीसेंटली जेतली ने किया जे मैं जानना चावांगा केड़ा जज प्रोग मतलब यह पहला ही तमकी दे दती के फिर असी देख लांगे जड़ा भी जज जे इस इन्वेस्टिगेश एंडर कॉंस्टेंट सर्वलेंस फर वीक्स मैं अलड़ी यहनु बियां दोता है जे जेतली सुझेस्टिट जज जजज इस अप्रोच जो फॉर आज रोड़ेश पैनल बिकॉस दा केस वास पॉलिटिकल जज भी दोड़गे उनने किया है जेतली कहना जी मैं देख रहे हैं जिनानों भी अप्रोच कीता है, उन्होंने कहा भी हसी नहीं करना है, but their reluctance could also reflect their unwillingness to be on the wrong side of a man who might become prime minister. कि भी already judiciary दे, विच मोदी दे आण ने एक fear पैदा कार दते हैं, और उदे नाड़ों टक्कर नहीं लेना चाहूं दे. How the judiciary would response to petitions and cases if मोदी were actually to become prime minister is anybody's guess. यह अंदाजा लाना ओका नहीं है कि जदो में prime minister बन गया है, तो मोदी दे खिलाफ जदो पर्टीशन है तो दूजी आई है तो जजी क्यों है बहेव करना है. Similarly, the defined language मोदी has used to attack the election commission after it ordered the filing of a case against him for violating the model code of conduct suggests a worrying degree of impatience towards the constitutional body. कि मोदी ने जविए election commission दे खिलाफ जड़ी जड़ी जबान इस्तमाल किती है, उत तो यह अदाजा हो जांदे, कि एक क्वें उनू टॉलरेट नहीं करेगा, एदे चुने, which government has given you appointment, who is your boss, these cannot be the basis for the functioning of the election commission. कि मोदी एक्षिन कमिशन नहीं कह रहे हैं, जब भड़े हैं नहीं प्राइमिनिस्टर, फिकेडी सरकार ने तो अनू बढ़ा है, कौन तो अड़ा बास है, इता साथ जड़ी है, तुसी साथ गांड किती हुए है, सरकार ना, तो अखीर लाइदा पार्ट मीडिय ना पार्ट मीडिय ने जड़े वाच डॉग ने, जुड़ी शरी, कैक, दुझे, ए दौड़ भी जानते हैं, मीडिय दा की रोल हुए है, शुरली, इट कैन बी कौंटेड अपॉन तो कॉल आउट मोदी, इफ और वेन ही क्रॉसिज ए लाइन, की मोदी नो तार्गेट करने हैं जी, इस सेक्शन अफ ता मीडिय नो डाउट विल, छोटा जाए सेक्शन जरूर करेगा है, बट विद मैनी न्यूस पेपर्स और टीवी स्टेशन ओंड बाई, रिस्क आवर्स और फैनेशली कंप्रोमाइज प्रॉपराइटर्स, जैट सेक्शन में नोट पी वरी लार्च की जिनादे मीडी है, जिनादे इंटर्स जुड़े होएने उउ कदे मुदी षी ख्लाफत नहीं करा रंगे अमीडी जिनाएज यूनयू जौई करें log किता है, जिनाने ने ने मुदी वे बढ़ाई है अखीर चुनने ने किया है कि भी शहजाद पुने वाला, a lawyer, who described himself as a Congress Party supporter, recently wrote an article critical of Modi for DNA. उन्हें एक अखबार दे लई, DNA, शहएद दखन नेशनल कोई न्यूस है जा की है, लिख्या है. The piece which was essentially a compilation of official quotes from the National Human Rights Commission and other bodies that cast Modi in poor light quickly became one of the five most read articles on the newspaper's website. बीदेच मोदी दा क्रिटिसिजम जड़ी हुमराइट कमिशन दी रिपोर्ट है, उस्ते अदारत की तग है ऐसी और ये बड़ी जल्दी जड़ी जड़ी पांच सब तो ज़्यादा पॉपुलर आर्टिकल सी होना चला गया, बट आवर्स लेटर इट मिस्टीरियसली वैनिश्ट बट कुछ कंटें बाद ही ए उत्हों अलोप हो गया आर्टिकल, नो एक्स्प्लानेशन वाफ़र्ड इधर तो पुनावाला और दा निउस पेपर्स रीडर्स, ना लखारी नू पता है भी क्यों गाइब हो गया, ना जड़े रीडर ने, पाठक ने, उना नू पता है, और कंट्रूड कर रहे है, इन दा एपसेस अफ एनी वर्ड फ्रम दे एडिटर अफ़र्ड इडियने, डियने दे एडियनेशन वालोग कोई एक्स्प्लानेशन ना होन दा मतलब है, वन कैन ओनली इंफर दिए सम्वन सम् कडवादत है, the request need not have come from Modi or his office for us to be alarmed about it, कोई जरूरी ने के, मुदी दे दफ्तर चोई कितम की आई हुए, पर पता है भी, ultimately, इदे पिछे कौन हुएगा, for the question to ask is this, is the final comment है, उन एह सवार पुछना बढ़ दे, Will the frequency and intensity of such requests increase or decrease if Modi were to become Prime Minister of India? की ये इस तरह ही, media चो आर्टिकल गायब हो जानगे, उना बारे बेंती आएगी, बेंती वदेगी, गेंती जड़ी डिसपीर होने वाले हैं देखें नहीं, क्योंकि ए बड़ाओने विंगात्मक तरीके दे नालके है, कि आन वाले टाइम जुडि केड, आडिटर, मीडिया, ये सारी जड़े ने सरब हो जानगे, और मुदी दा गुनगायन करनगे, जो ए अलजजीरा वनों छापे आगे आर्टिकल, जिदा हैडलाइन ये ऐसी कि की होएगा, इफ इंडिया निरंदर मुदी विंस, तिन सिनेरियो डिस्क्राइब करके, उ हैं, जो एसी मुबार्क बाद दें सिदार्थ वर्द राजा नो, आमे मेरा 1992 तो बाद उना नार्ड शायद इकवरी संपर्क होया है, क्योंकि और अरन पॉल जिनाने हुआर गिल्टी रिपोर्ट छापी सी, उनाने कॉलंबिया युनिवस्टी सेमिनार ते आना सी, तो मैं सिदार्थ वर्द राजर मिले सी, जो नो, खुशी है, वी आल्मोस्ट बाइस साल बाद में उना जो राइट अब देख रहे हैं, तो कटो कट उनाने हिंदू तो आदी आईडिया नो नो नहीं अपना है, बेशक इंडिया नेशनलिस्ट है, लेकन कटो कट हिमत दे नार्ड ने गल किती है, कि मुदी दे आण दे नार्ड की होएगा, जी तो असी जड़ा है, अल्जजीरा दा भी शुक्रिया दा कर दे हैं, कि उन्हाने इस लेवल दे आर्टिकल नो छापे, जी जो रूट साओ, आहम विशदी जान करी दियन लिए लिए तो अड़ बहुत बहुत आहम है, कि अभआ स अणखे работать, जी जान कर दिए लिए, खर दे ही तो कि हो खिर दिए खुक्त, प्रे दूड़ दे कर दो कि अार्टिक पिर दे लिए, आहम जो पहार हैं, कि आहम विए, ।ो अधिए बहुत मैं थार्टिकल देवा हैं, कि उन्हाने तो मैं तो मैं शरू